फ्रेंड्स आप देखे हैं सोशल मीडिया का सबसे विश्वस्नी फास्ट चैनल हे दोस्तों कैसे हैं आप लोग नावश की आपको बहुत बहुत शुपकामना है और आप लोगों ने चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर का परिवार बना दिया है और यह बहुत जल्दी हुआ है इसके लिए तहे तहे दिल से धन्यवाद उन सबका जिन्होंने एक बार भी वीडियो को लाइक किया शेयर किया सब्स्राइब किया चैनल को दूसरों को कहा या कोई कमेंट करके कोई कोश्चन पूछा देखा उन सबको तहे दिल से धन्यवाद अब मैं बताना चाहता हूँ कि वीडियो चैनल की शुरुआत क्यों की मैंने और इसका पर्पस क्या है जर्नी क्या देखे मैं फेस्बुक वगिरा पर और अकबारों में औरड़ी लिख रहा था मेरे भीतर से ये बहुत ज़्यादा जूरून या पैशन है एक डॉक्टर होने के नाते वह ये कि मैं अग्यानता तो गरीबी और अशिक्षा को तो एक डॉक्टर के रुप में मैं दूर नहीं कर सकता था अग्यानता जो है उसको मैं दूर करने में एक कॉंट्रिबुशन अपना दे सकता था कैसे कि विज्यान जो स्वास से संबंदिन वैज्यानिक बाते हैं उनका किया जा सकता है और जब यूटूब पर मैंने हेल्फ वीडियो देखे तो मैं देखकर दंग हूं कि बहुत सारी जो अधेग्यानिक भ्रामक जन्करियां और जो कि आर्थिक तरक्की सामरिक तरक्की खुद बाखुद करने लगता है ठीक है तो इसमें कॉंट्रिबूशन देना हमारा कामिन देश बक्ति का एक यह तरीका है इसलिए मेरे चैनल का जो नारा है वह है स्वस्थ जन सम्रद्व राश्ट के इस मिशन को लेकर मैंने यूटूब प ना तो वीडियो बनाना कैसे है एक मोबाइल फोन पर शूट करके डाल रहा था और एक टेक में जितना होता था पूरा बोल देता था और कभी गढ़बर हो जाए कभी कोई कुटा हो देख कभी कोई साउंड आ जाए किसी ने बैल बजा दी तो पूरा वीडियो खराब हो जात जैसे कि अलका शिवास्त दीदी, ममता सेनी, सोनू लांबा, रवीन रग्रवाल, रवीन शत्री, सुमिछ शिवास्तो, घुपेंज शोकल, सावन कुमार वर्मा ये सारे जो मित्र हैं इन्होंने बहुत-बहुत-बहुत-बहुत ज्यादा से दिया मुझे ठीक है अन्बॉक मैं ये शूट कैसे करता हूँ और मेरा विजन क्या है ठीक है देखे मैं जो लोग पहली बार चैनल देखने हैं उनको अपने बारे में बता दूँ मैं एक डॉक्टर हूँ पीडियर्टिशन हूँ मैंने अम्डी बेस अमडी किया और मैं एक मेडिकल कॉलेज आया करता है तो ये इंट्रोड़क्शन है मेरा बैक्राउंड बहुत लोग जाना जाते हैं सावन ने बोला कि मेरा बैक्राउंड तो देखे मैं अभी इतना बड़ा नहीं हुआ कि मैं अपने बारे में ज्यादा बात करूं लेकिन एक चीव बताना चाहूँगा जो की मोट बहुत आदरश्वादी और बहुत अलग तरहिक इंसान थे लिक और उनोंने बाद में सन्यास ले लिया आज भी वह बहुत ही कम मिनिमम चीजों पर नर्मदा परिक्रमा करते हैं अकेले रहते हैं और मैं कही सालों से नहीं मिल पाया हूं उनसे बीश-वीश में बात हो जात बहुत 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 हैं कि मैं ऐसे बहुत सारी यांग बच्चों को मदद कर सकूं जो की जीवन में आज इस्ट्रगलिक फेज में हैं और जिन्हें एक उमीद की किरण दिखा सके हैं कि नहीं किसी भी स्टेज से हम कुछ भी हासिल कर सकते हैं बस important होता है र सीखते रहें हर वक्त हैना सीखते रहें रचनात्मक रहें पाने की इक्षा हो और पाकर देने की पाटने की इक्षा हो यदि यह कुछ रूल्स हैं आपके जीवन के तो आपको एक अच्छा जीवन और सफलता अवश्य मिलेगी तो यह सारे उद्देश्य की बज़े से आप सेलेबरिटी हो पहले से तो ही आप सक्सेफुल होगे एक आम लड़का भी यहाँ पर काफी कुछ दूसरों को बाटकर अच्छा खासा सक्सेफ हासिल कर सकता है जैसे मेरे फेवरेट यूटूबर की वेश्य में बता दू मेरे सबसे फेवरेट यूटूबर हैं दो बत करता हूं उनका इंट्रेक्ट उनके बोलने का तरीका उनका जो लोगों से कनेक्ट है और जिस तरह की है थौट में फिलोसिपिकल संदीप मुझे बहुत पसंद है दूसरे नंबर पर आएगा माटोजलिक माटोजलिक का चैस चैनल में काफी देखता हूं ठीक है और कुछ के लिए मैं थैंक्स बोना चाहूंगा माइ स्मार्ट सपोर्ट को वो मुझे नहीं जानते होंगे उनसे मैंने काफी कुछ सीखा एडिटिंग वगेरा एंड यूटूब पर कैसे करना है टेक्निकल दोस्त जो चैनल है उससे मैंने काफी कुछ सीखा तो ये कुछ लोगों का कॉंट्रिबूशन जो कि उन लोग तक मेरी पता नहीं आवाज पहुंचेगी भी कि नहीं तो उन लोग को यदि पहुंचे तो उन सब पहुंचा दियेजिएगा वो यदि देख सकें उनको मैं देल से थैंक्स बोना चाहता हूं कि उनकी वज़े से बहतर वीडियो मैं बना पाई रहा हूं ठीक है तो यह थी बात अच्छा अब आती ही बात कि क्या कुछ लोग पूछते हैं कि इससे आओ नहीं वगिरा हां इस बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता था लेकिन करता हूं मैंने कहा कि जैसे मेरा यूटूब पर फेवरेट जो है वो संदीप संदीप महशुरी बहुत पसंद है मुझे और संदीप महशुरी ने अपने वीडियो को वन दो मोस्ट पॉपलर यूटूबर होने के बहुत दूद भी उन्होंने मॉनिटाइज नहीं किया हूँ और इस पर उन्हें एक वीडियो भी डाला हूँ है कि मैं यूटूब से कु बच्वाण को देने के लिए लेकिन तो मैं शुरू में इस पॉलिसी को फॉलो कर रहा था लेकिन फिर मुझे लगा कि मैं इतने सारी गरीब बच्चों का इलाज करता हूँ इतने सारी गरीब बच्चे मेरे पास आते ही कई बार दवाएं खाने रहने की दिक्कते होती हैं तो मैं एक संसा बनाओ छोटी सी अपनी Facebook पर फॉलोविं थी मैंने सोचा उसे संसा बनाओ लेकिन थोड़ा थोड़ा सा contribution हम लोग लें बट फिर मुझे लगा कि इसमें एक तो cumbersome बहुत हो जाएगा दूसरा transparency को ensure करना मुश्किल होगा तीसरी चीज यह थी कि मैं किसी से मा पाला कि यह चैनल अभी छोटा है 1 लाइक सब्सक्राइबर बहुत ज्यादा नहीं होते हैं पैसा मैं यह नहीं कहूंगा कि बहुत ही significant amount में आ जाएगा यह आता है लेकिन जो भी आएगा आपकी ओर से यह किसी के काम आएगा उनका बहुत डिस्टर्बिंस था मैं यह आ गय लोगोंने कमेट किया कि यह सब बकवास है जो मैं बता रहा हूं कुछ बहुत कम लोग रेशो तो 45% लोगोंने डिस्लाइक किया है 95% लोगोंने लाइक किया हुआ है दो लाख 25,000 करीव यू है अभी उसके और तेहीं से बढ़ रहे हैं तो उसमें भी जैसे मैंने साइंस ब सब्सक्राइबूध कर चेसी बाइबूद करसकों और साथ मैं आप लोगों का साथ आप लोग जो मेरे वैल विश्यूर से मेरे साफी है उनके बिना तो यह संभव नहीं तो यह मेरा विशन है इन स्षूट कैसे करता हूं सिंपल सा मेरे बास मूबाइल फून है फिलाल मैं वीवो 9 से करता हूँ पहले सेमसुंग से करता था वीवो 9 प्लस तो उसका कैमरा काफी अच्छा है वो 4K तक भी शूट हो जाता है बट 4K फ्लोट कोने में दिक्कत होता है तो उसको उसको यूज़ी जैसे भी वहाँ पर कुछ कांस्ट्रेक्शन चल रहा था बाहर तो उससे साउंड का डिस्टर्मेंस हो रहा था और एक मैंने ग्रीन एफेक्ट के लिए कुछ रखा है मैं आपको दिखाता हूँ तो यह जो मेरे पीछे है यह ग्रीन एफेक्ट के लिए मैंने यह थर्मा कोल मे रैगजीन लगवा कर बनवा दिया है ठीक है और बस इससे यह होता है फैदा कि कभी कोई बैक्राउंड वगिरा चेंज करना हो जो कि मैं बहुत कम करता हूँ तो आप उसका यूज कर सकते हैं बैक्राउंड में कुछ डालना हो तो तो यह थी मेरे छोटी सी जर्वनी अभी चोटा सा पढ़ा हो है लेकिन सिग्निफिकेट पढ़ा हो है इस लिहाज से क्योंकि यह कोई एंट्योटेइन्मेंट वाला चैनल नहीं है और नहीं इसमें जूटी सेंसेशनल बातों वाला चैनल है न जूटे थमने लें सेंसेशनल यह चैनल सच्छाई का है अच्छाई का एक दूसरे के साथ देने का है एक दूसरे को मोटिवेट करने का है और सबसे इंपॉर्टेट मेरा अकिले का दी है आप सब का है थैंक्यू वेरे मच